Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अब आपका स्पेसिफिक पर्सन ना आपसे हमेशा बात करना चाहेगा। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है कि आपका स्पेसिफिक Person आपसे बात नहीं कर रहा है, आपसे अपने मन की बात शेयर नहीं कर रहा है और आप ही उसे बार-बार कॉल या मैसेज कर रहे हो और वो आपसे बहुत अच्छी तरह बात भी नहीं कर रहा है, फ़ोन उठाकर अगर आपको वो ये कह देता है कि वो अभी बिज़ी है और आपसे बाद में बात करेगा और उसके बाद वापस से उसका कभी कॉल ही नहीं आता है और आप परेशान हो रहे हो कि मुझे वो पर्सन इग्नोर क्यों कर रहा है ना, तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे पॉइंट शेयर करूंगी जिसके बाद ना आपकी रिलेशनशिप पूरी तरह चेंज हो जाएगी। जिस पर्सन को आप अभी चेज कर रहे हो अब वो आपको बार-बार कॉल और मैसेज करने लगेगा। सबसे पहले ना आपको एक बात समझनी है कि ये सारी सिचुएशन की शुरुआत वहाँ से हो चुकी थी जहाँ पे आपने ना अपने आप को बहुत ईजी रख दिया था। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए जब आपकी सिचुएशन में ना ऐसा सीन था कि आपका स्पेसिफिक Person आपको हमेशा कॉल करता रहता था, आपसे हमेशा बात करते रहता था ना, तब आप क्या करते थे ना कि आप उसका हमेशा कॉल उठाते थे, आप उससे बहुत अच्छी तरह बातें करते रहते थे। जब वो अगला इंसान फ्री होता था तब आप भी फ्री हो जाते थे और आप ना अपना सारा काम छोड़कर उससे बात करने में लग जाते थे। जिस भी समय उसका कॉल और मैसेज आता था आप उसी समय उसे रिप्लाई देते थे और उसे रिस्पॉन्स करते थे। अब इस कारण क्या हुआ ना कि धीरे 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 जैसी ये रूटीन आगे बढ़ती गई ना, तो ऐसा करते करते ना क्या हुआ कि उसे बहुत अच्छी तरह पता चल गया कि आप इस समय कौन सा काम कर रहे होगे और अभी आपका क्या काम करने का समय है। आपका हर एक टाइम टेबल ना उस पर्सन को पता चल गया और उस पर्सन को ये भी पता चल गया कि जब भी वो आपको कॉल और मैसेज करेगा तब आप उसके कॉल और मैसेज का आंसर करोगे। और ऐसा करते करते क्या हुआ ना कि उसे ये पता चल गया कि आप सब कामों को छोड़कर उससे बात करने के लिए हर समय रेडी हो जाओगे। और जब उसे ये बात पता चल गई ना, आपके अंदर की ये वाली चीज़ पता चल गई, तो अब क्या हुआ ना कि उसके मन के अंदर से आपसे बात करने की इच्छा अब ख़त्म हो गई। अब वैसा इंसान ना कभी भी अपना टाइम निकाल के अपने हर कामों को स्टॉप करके आपको प्रायोरिटी कभी समझेगा ही नहीं, आपसे बात करने के लिए इंटरेस्ट नहीं दिखाएगा, क्योंकि आपने उसे एक बार में इतना ज़्यादा दे दिया ना कि अब वो आपसे और कुछ मांगने के लिए रेडी नहीं है। सोचिए जब हमसे कोई इंसान दूर रहता है, हमारी कुछ दिन जब उस इंसान से बात नहीं होती तब हम ये सोचने लग जाते हैं कि अब वो पर्सन क्या कर रहा होगा। इस तरह की फीलिंग ना धीरे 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 करके ये वाले रिलेशनशिप से निकल जाती है। अब उसे पता है कि आप इस समय क्या कर रहे हो, आप उसके लिए टाइम निकाल लोगे, आप अपने कौन से कामों में बिजी हो। जब ये सारी चीज़ें उसे बहुत क्लियरली पता चल गई और उसे ये भी पता चल रहा है कि आप बार बार उसे कॉल और मैसेज कर रहे हो, बार बार आप ही खुद आगे बढ़ बढ़ कर ये बता रहे हो कि मैं अभी ये काम कर रही हूँ, मुझे ये करना है, तुम क्या करो, तो उसे अपने अंदर से ना आपसे उन चीज़ों को पूछने की इच्छा ही ख़त्म हो गई। उसके मन के अंदर से ना ये वाली इच्छा पूरी तरह निकल गई कि अब कॉल करके पूछा जाए कि आपका दिन कैसा बीता, आप अभी क्या कर रहे हो, आप किस कामों में बिजी हो, क्या आपने मुझे मिस किया, क्योंकि ये सब चीज़ें ना उसके मन के अंदर से आप ही ने पूरी तरह निकाल दी। जब आप अपने कामों को साइड रख देते हो, अपने आप की पर्सनैलिटी को साइड रख देते हो और हर समय किसी एक इंसान के लिए अवेलेबल होते जाते हो ना, तो वो इंसान के अंदर से आपसे बात करने की इच्छा ना धीरे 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 कम होती जाती है। पर अब आपको जब पता चल गया कि आपकी गलती कहाँ पे हो रही है ना, तब आपको अपना एक टाइम बनाना है और उस टाइम में आपको उस पर्सन से बात करनी है। आपको पूरे दिन उस पर्सन के साथ बात करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब हम ऐसा करने लग जाते हैं ना, तो सडनली जब हमारी एक दिन किसी इंसान से बात नहीं हो पाती है ना, तो हमें लगने लग जाता है कि हमारी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें मिसिंग हैं। हमारा माइंड हमें ये मैसेज देने लग जाता है ना कि हमारी लाइफ में बहुत सारी चीज़ों की कमी है और पूरा फोकस ना उसी इंसान की तरफ लगा देता है। जब आप अपनी पावर अपने पास रखना चाहते हो ना, एक पावरफुल पर्सन बनना चाहते हो, तो आपको अपनी पावर अपने हाथों में रखनी चाहिए। जब आपकी पावर आपके हाथों में, आपके इमोशंस का कंट्रोल आपके हाथों में है ना, तो कोई भी इंसान इस इमोशन का फ़ायदा नहीं उठा सकता। जब हम अपने टाइम की, अपने आप की वैल्यू करने लग जाते हैं ना, तो हर एक इंसान हमारे टाइम और हमारी वैल्यू ना करने लग जाता है। क्योंकि ना ऐसा करना इसलिए भी ज़रूरी है कि पहले आपको उस पर्सन को चेक करना है कि वो आपके लिए राइट वन है या नहीं। आपको पूरी तरह अच्छी तरह उसे समझना है। जब आप किसी पर्सन को पूरी अच्छी तरह समझने लग जाओगे, तब आप उसे वो स्पेशल ट्रीटमेंट देना स्टार्ट करो। जैसे ही ना आप इन सारी चीज़ों को फॉलो करने लग जाते हो, उसके बाद ही ना आपका स्पेसिफिक पर्सन बार बार कॉल और मैसेज करके आपसे ये पूछने लग जाता है कि अभी आप क्या कर रहे हो, क्या आपने मुझे मिस किया, आप किस काम में बिजी हो, आप कब तक फ्री हो जाओगे। इन सारी चीज़ों का एक्साइटमेंट ना उसके मन के अंदर खुद ब खुद आ जाता है, क्योंकि वो अभी आपकी लाइफ में क्या चल रहा है वो जानने के लिए इच्छुक है। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.